अगर आपको कभी कोई ऐसी चीज मिल जाए जो आपकी बहुत ही ज्यादा फेवरेट हो और फ्री भी मिल जाए तो फ्रेंड्स उस हुशी का तो कोई मुकाबला ही रही है वेलकम बैक टू माई चैनल हैपी गार्डनिंग गार्डनिंग कीजिए और खुश रहिए फ्रेंड्स आज की जो वीडियो है मेरी इसी टॉप पिक्चे रिलेटिड है कि अगर आपके पास कोई ऐसा प्लांट है जिससे आपको फ्री में बहुत धेर सारे प्लांट्स जो है वो मिल जाते हैं और आप बहुत सारे प्लांटर जो हैं वो उस प्लांट से कवर कर लेते हैं तो आप यकीनन बहुत ही ज्यादा खुश होगी तो चलिए आज मैं आपको बताऊंगी स्पाइडल प्लांट या क्लोरोफाइटम जिसको बोलते हैं उससे आप कितने धेल सारे प्लांट जो है वो बना सकते हैं चलिए तो फ्रेंट्स यह है मेरे पास काफी सालों पुराना एक क्लोरो फाइटम जिसमें से मैं बहुत सारे और नए प्लांट्स बनाती रहती हूं कभी यह बेबी प्लांट से तो कभी इसको मल्टिप्लाइ करके तो आज यह रात में तेज हवा चली थी तो यह गिर गया था और गिरने की वज़ाए से थोड़ी मट्टी भी जो थी वो जढ़ गई थी तो मैं सोच रही हूं कि इसके जो प्लांट्स है मल्टिप्लाइ करूं और थोड़ा सा यह हलका हो जाएगा तो फ्रन्स यह देखें यह स्पाइडर प्लांट है जिसे क्लोरोफाइटम भी कहते है और यह बहुत ज्यादा रूट बॉर्ण हो गया है और अब इसको जो है मल्टिप्लाइ करना बहुत ही ज्यादा जरूरी हो गया है तो आप इस प्लांट से एक प्लांट से बहुत सारे प्लांट्स जो है वो बना सकते हैं तो यह मैंने ऐसी ही बास्किट्स जो है वो अपने रिच सॉयल मीडिया से रेडी कर रखी हैं तो मैं इसको पहले अलैदा कर लूँ और ताके मैं उसमें ट्रांस्वर कर लूँ अगर आपने कभी क्लोरोफाइटम या स्पाइडर प्लांट इसलिए मेरी मट्टी थोड़ी सी गीली हो गई है और फ्रेंट्स ये इसके रूट्स देखें ये इसकी फीडर रूट्स हैं कितनी खुप्सूर्टी से ये ब्रो कर रहा है और सारी मट्टी खा गई है इसकी रूट्स जो है ये रेखें आप चाहें तो इन रूट्स को ट्र लेते हैं फ्रेंड्स यह बहुत ही ज्यादा आपस में जुड़ी हुई रूर्स है और मुझसे अलैदा नहीं हो ज़ी तो मैं काफी ज्यादा जो रूर्स है वह टूट रही है यह देखें फ्रेंड्स यह मैंने नीचे नारियल का छिल्का रखा था बहुत जोर असमा काम है गार्डलिंग करना कोई हाला जी का घर नहीं है फ्रेंड्स तो फाइनली यह देखें यह मैंने अलैदा कर लिया है अब आप चाहें तो इसको ऐसे भी लगा सकते हैं आप चाहें तो इसको अलैदा भी कर सकते हैं तो यह फ्रेंड्स यह देखें ये spider plant या chlorophyton की वो roots हैं जो अपने अंदर बहुत सारा पानी store कर लेती है hold कर लेती है पानी को ये देखें तो आप चाहें तो ये देखें एक plant ये देखिए मैं इस से बहुत सारे plants जो है वो बना लूँगी ध्यान रखिएगा कि ये जो roots हैं इसके साथ होनी चाहिए आज कल बारिशों का season है तो आपका plants जो है वो stress में नहीं जाएगा फुल गर्मी में या फुल सर्दी में जो है आप ये काम मत कीजिएगा जब monsoon की बारिशें शुरू हो तब आपने ये वला काम जो है करना है तो friends ये देखें ये मती हटा के जो है ये आप roots ऐसे इसमें डालेंगे और इसको cover कर देंगे ये देखें फ्रेंड्स ये एक मैंने इस वाली basket में लगा दिया है और एक plant जो है मैं इसमें लगा दूँदी ये इस soil media में जो है खाब जो है वो मैंने पहले से डाल रखी थी इसमें मैंने kaवडंग जो है वो मिला के रखी थी और river sand इसमें या construction sand कोई भी सेंड आपको मिल जए वो मैंने इसमें डाली है और काउडंग डाली है और सिंपल गार्डन साइल का यूज किया है तो यह आप रूट्स को अच्छी तरह से सेंटर में करके बास्किट के तो आप इसको ढख दें हलके हाथ से आप मट्डी को प्रेस करें ताके रूट्स जो है वो डैनिज नहीं हो यह देखिए फ्रेंड्स यह मेरे दो प्लांट बन गे अभी जो है मैं इस वाले में भी लगाऊंगी आप चाहें तो सारे प्लांट्स जो हैं वो आप अपने दूसरे प्लांटर में लगा सकते हैं आप चाहें तो आप दूसरों को यह गिफ्ट भी कर सकते हैं मैं मजीद इसमें से प्लांट्स नहीं अलाइदा करूँगी मैं इसको जो है ऐसे ही लगा दूँगी इसकी मट्टी जो है वो चेंज करूँगी यह देखिए फ्रेंड्स अब आप जो है इनको थोड़ा थोड़ा सा पानी दे दीजिए ज्यादा पानी नहीं देना क्योंकि इसकी रूट्स में बहुत सारा पानी होता है और मौनसून में यह बहुत जल्दी और अच्छे से ग्रोव करते हैं और यह फ्रेंड्स यह इसी स्पाइटम या स्पाइडर प्लांट के पांच प्लांट्स जो है रेडी हो गए हैं पहले मेरे पास एक ही प्लांट था यह सब प्लांट्स जो है यह मल्टिप्लाइ हुए हैं और देखिए किते खुबसूरत लग रहे हैं और मेरे हाद भी बहुत गंदे हो गए हैं धेर सारे plants जो हैं वो ready कर सकते हैं गिस्प भी दे सकते हैं और अपने garden में plants की जो शादाद है उसको भी ज्यादा कर सकते हैं I hope आप लोगों को मेरी ये वीडियो पसंद आएगी मुझे comment section में ज़रूर बताईएगा और मेरे ने देखने वाले मेरे channel को subscribe सुरूर केजिएगा ओके जी अलाहाफेज